इस हेल्दी रेसिपीज़ को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे ग्राइंडर जार और इसके अंदर में ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने तोड़ के रखा हुआ खजूर, जिसको हमने अच्छे से तोड़ के ले लिया है और इसका सीड्स फेंक दिया है। इसे हम मिक्सी जार में घुमाते हुए इस तरह से फाइन सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो खजूर का क्वांटिटी हमने तीन पीस लिया था, आप कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। अब गैस ऑन करते हुए पेन को बैठा देंगे और ऐड कर लेंगे एक चम्मच घी। घी जैसे हल्का गर्म होने लगेंगे, दो चम्मच ऐड कर देंगे यहाँ पे बेसन। बेसन ऐड करने के बाद में लगातार इसे कलर चेंज होने तक रोस्ट कर लेंगे और गैस का फ्लेम को लो टू मीडियम रख देंगे ताकि बेसन जले ना। जैसे हल्का सा खुशबू आने लगे बेसन के अंदर में ऐड कर देंगे आधा ग्लास लगभग पानी। पानी ऐड करने के बाद में फटाफट लम्स ना आए, फटाफट हम इसे चलाते हुए कुक कर लेंगे। तो यहाँ पे टोटल बेसन को पकाते हुए हमने दो से तीन मिनट हो चुका है। सारा बेसन ने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसके अंदर में ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच और थोड़ा सा यहाँ पे nuts powder. Nuts powder add करने के बाद में कुछ देर चलाएँगे और यहाँ पे ऐड कर देंगे जो हमने खजूर का प्यूरी बना के रखा था इसे। खजूर प्यूरी ऐड करने के बाद में दो से तीन मिनट और कुक कर लेंगे हम। तो यहाँ पे हमने दोबारा से चलाते हुए इसी तरह से पकाना है। आप चाहे तो ढक के पका सकते हैं और चलाने का प्रोसेस बिल्कुल नहीं रुकना है। टोटल फ़ूड को हमने यहाँ पे पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है और फ़ूड धीरे धीरे गाढ़ा कंसिस्टेंसी में आ चुका है। बस इसी टाइम पे हम ऐड कर देंगे काउ मिल्क। आप इसके जगह में आप बेबी मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आधा ग्लास लगभग काउ मिल्क ऐड कर दिया है। इसे ऐड करने के बाद में फटाफट चला लेंगे और दोबारा से इसे दो से तीन मिनट और पका लेंगे। तो इसी तरह से हमें चलाते हुए कुक करना है। तो हमने यहाँ पे फ़ूड को टोटल पकाते हुए छः से सात मिनट हो चुका है। तो लीजिए अब हमारा हेल्दी फ़ूड बन के तैयार है। अब गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और फ़ूड को ठंडा होने देंगे। हल्का ठंडा होने पर फ़ूड को इस तरह से सर्व करेंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म सुपर हेल्दी फ़ूड बन के तैयार है। इसे आप सुबह का ब्रेकफास्ट में बेबी को दे सकते हैं। सर्दियों के मौसम में अगर इस तरह का फ़ूड आप बेबी को देंगे तो बेबी का हमेशा इम्यूनिटी भी मज़बूत बना रहेगा। और इस फ़ूड को आप 10 महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों को कभी भी सुबह का टाइम में बनाकर दे सकते हैं। ये स्वाद में भी काफ़ी लाजवाब है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में एक बार ट्राई कर सकते हैं। इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है आलू, टमाटर, हरी मटर, चावल और मूंग का दाल, साथ ही में एक लिया लहसुन। और सभी का क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेम सेम चावल और दाल का क्वांटिटी लिया है और हरी मटर एक चम्मच बराबर लिया है, एक छोटा आलू और एक छोटा सा टमाटर लिया है। अब आलू को बारीकी से इस तरह से चॉप करके ले लेंगे और टमाटर का हमने छिलका निकाल दिया है, इसे भी बारीकी से चॉप कर लेंगे। उससे पहले टमाटर का जो अंदर का सीड्स होता है, इसे निकाल कर फेंक देंगे। और साथ ही में यहाँ पे एक कलिया लहसुन है, इसको भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट के ले लेंगे। और साथ ही में हम इसके अंदर में ऐड कर लेंगे हरी मटर, भिगा हुआ मूंगा दाल, साथ ही में ऐड कर लेंगे भिगा हुआ चावल। सभी चीज़ों को इकट्ठा हम इस तरह से डायरेक्टली मिला देंगे और साथ में ज़रूरत का हिसाब से पानी मिला लेंगे, साथ ही में हल्दी पाउडर, स्वाद का हिसाब से नमक मिला लेंगे और साथ ही में ऐड कर लेंगे थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर और ऐड कर लेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर, साथ ही में ऐड कर लेंगे थोड़ी सी हींग, जिससे कि हमारा बेबी का डाइजेशन अच्छा हो। एक चम्मच घी ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे सारा चीज़ों को। अब कुकर का ढक्कन बंद करते हुए चार सीटी आने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे कुकर में चार सीटी लगा लिया है, कुकर को हमने ठंडा भी कर लिया है। तो चला के देखेंगे सारा चीज़ बहुत अच्छे से कुक होके रेडी हो चुका है। सॉफ्ट होने तक हमें इसी तरह से पकाना है। अब मैसर का हेल्प से अच्छे से मैश करके लेंगे। बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों को इस फ़ूड को देंगे तो आप पीस के ले सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए मैसर का हेल्प से इस तरह से मैश करके ले सकते हैं। तो लीजिए अब हमारा सुपर हेल्दी फ़ूड बन के तैयार है। इसे आप आठ महीने से लेकर तीन साल तक के बच्चों को कभी भी लंच में बनाकर दे सकते हैं। इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा। साथ में सब्जियाँ में पाए जाने वाले न्यूट्रिशन सर्दियों का टाइम में बच्चों को भरपूर मात्रा में मिलेगा। अगर आपका बेबी सब्ज़ी खाने के लिए पसंद नहीं करता या तो फिर आप बच्चों को सब्ज़ी खिला नहीं पाते हैं तो इस हेल्दी तरीके से आप बच्चों को सब्ज़ी ऐड करते हुए अपने बेबी को भरपूर मात्रा में हरी सब्जियाँ खिला सकते हैं। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। इस हेल्दी सी मिल्क ड्रिंक को बनाने के लिए हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं है। सर्दियों का टाइम में इस हेल्दी मिल्क को आप बना कर देंगे तो बेबी का इम्यूनिटी पावर हमेशा मज़बूत रहेगा और बेबी को सर्दी, जुकाम, खांसी और कफ की समस्या जो है हमेशा के लिए ख़त्म होने वाली है जड़ से। अगर आपका बेबी का सर्दी जुकाम गड़ा हुआ है अंदर से और कितने भी दवाई पिलाने के बावजूद भी आपका बेबी का सर्दी जुकाम अंदर से नहीं जा रहा है तो आप इस मिल्क को आप बेबी को रोज़ाना शाम का टाइम या तो फिर सोने से पहले दे सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हम गैस के ऊपर पेन बिठाएँगे, जितना हमें ज़रूरत होगा उतना दूध हम ऐड कर लेंगे। दूध में एक उबाल आने का वेट करेंगे। दूध में जैसे ही एक उबाल आने लगे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे आधा छोटा टीस्पून बराबर हल्दी। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल जैसे गुण होती है जो कि कफ को जड़ से ख़त्म करती है और इन्फेक्शन को ख़त्म कर बच्चों की इम्यूनिटी को तेज़ी से बूस्ट करती है। इसीलिए हम सर्दियों में बच्चों को हल्दी का सेवन इस तरह से दूध में ऐड करते हुए करते हैं। साथ ही में थोड़ी सी हम ब्लैक पेपर भी ऐड कर लेंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर।
काली मिर्च का पाउडर में भी भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जैसे कि हमारे बच्चों की स्वास्थ्य लाभ के लिए बहुत ही गुणकारी रहता है। और साथ में लास्ट में जैसे गैस ऑफ़ कर देंगे, दोनों चीज़ मिलाने के बाद में ऐड कर लेंगे आधा टीस्पून बराबर जाजरी पाउडर मीठा के लिए। आप चाहे तो यहाँ पे धागा वाला मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जाजरी पाउडर ऐड करने के बाद में फटाफट से चला लेंगे, मिक्सअप कर लेंगे दूध को। तो लीजिए अब हेल्दी मिल्क ड्रिंक का रेसिपी बनके तैयार है। अगर आप सर्दियों में इस तरह का मिल्क बच्चों को पिलाएँगे तो बच्चों का जो पुराना से पुराना सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ का समस्या जड़ से ख़त्म होंगी और बेबी का इम्यूनिटी पावर भी तेज़ी से बूस्ट होने लगेगा और इसे पी के बच्चों को अच्छी नींद भी आएँगी क्योंकि दूध के अंदर में भरपूर मात्रा में कैल्शियम भी रहता है। तो इसे बनाना काफ़ी आसान भी है। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी सी दूध को आप भी एक बार अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। इस हेल्दी रेसिपीज़ को बनाने के लिए सबसे पहले हम डायरेक्टली कुकर को लेंगे, साथ में कटा हुआ गाजर ऐड कर लेंगे, कटा हुआ आलू ऐड कर लेंगे और साथ ही में ऐड कर लेंगे एक चम्मच बराबर भिगा हुआ मसूर का दाल। आप कोई भी दाल यहाँ ऐड कर सकते हैं, भिगा हुआ चावल, साथ में एक कलिया लहसुन, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, हींग और थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर। ये सारा मसालों को भी ऐड करने के बाद में एक गिलास पानी ऐड कर देंगे, अच्छे से यहाँ पे चला लेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करते हुए इसे भी तीन से चार सीटी आने तक कुक होने देंगे। तो फ़ूड में चार सीटी आ चुका है और यहाँ पे कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है। ढक्कन खोल देंगे और चला के देखेंगे, फ़ूड बहुत अच्छे से कुक होके रेडी हो चुका है। अगर इस फ़ूड को बहुत छोटे बच्चों के लिए दे रहे हैं तो पीस के ले सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए इस तरह से मैसर का हेल्प से मैश कर लेंगे और थोड़ी सी बड़े बच्चों के लिए आप इसे ऐसे भी दे सकते हैं। तो लीजिए अब हमारा सुपर डिलीशियस हेल्दी फ़ूड बन के तैयार है। सर्दी के मौसम में गाजर और आलू से बना हुआ इस हेल्दी फ़ूड को आप बच्चों को गर्मा गर्म डिनर का टाइम में बनाकर दे सकते हैं। इसे खिलाने से बेबी को अच्छी नींद आएँगी, साथ में बेबी का स्किन चमकदार होगा, आंखों की रोशनी तेज होगी और बेबी का दिल और दिमाग भी हमेशा स्वस्थ रहेगा और इसे खाकर बेबी को अच्छी नींद भी आएँगी। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। लास्ट में इसमें मिला देंगे थोड़ी सी हेल्दी बनाने के लिए घी। घी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। तो इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। आज का रेसिपीज़ आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दे। ऐसे न्यू और हेल्दी रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share करें, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Don't forget like, share and subscribe my channel and thanks for watching my video. Bye bye.